द्वारका कोर्ट बार एसोसिएशन के चुनाव से पहले तमाम प्रत्याशी वोटर्स का विश्वास जीतने के प्रयास में लगे हैं। इसी कड़ी में कोर्ट परिसर में इलेक्टोरल डिबेट कराई गई, जिसमें तमाम प्रत्याशियों ने पार्किंग, नए चैम्बर्स, पुलिस थानों को कोर्ट के अंतर्गत लाने, कैंटीन और अधिवक्ता सुरक्षा जैसे मुद्दे उठाए और इन सभी समस्याओं का हल निकालने का वादा किया। डीसीबीए चुनाव पर अनुभवी अधिवक्ता अनिल लोचब ने क्या कहा, जरा सुनिए।
बदलाव ला सकता है?
ऐसा है जी प्रवीण जी, पहले India Time आप लोगों का धन्यवाद जो आप द्वारका से और बाकी क्षेत्र के सभी मुद्दों को तरीके से उजागर करते हैं। और मैं इसके बारे में देखो, जैसे मैं कोई भी बात शुरू करता हूं तो छोटी सी दो पंक्ति बोलता हूं। इसमें मैं बोलना चाहता हूं जी, मेहनत के बिना कुछ नहीं मिलता, उम्मीदों का फूल हमारा कभी नहीं खिल सकता। हमें यकीन है जितेंद्र सोलंकी जी पर, उनके परिश्रम से ही वकीलों का भला और समाधान हर समस्याओं का हमेशा के लिए हो सकता। तो मैं देखो नॉमिनेशन से और पहले भी मैंने देखो, मैं ये नहीं है कि आज इसके साथ खड़ा हूँ कल उसके साथ खड़ा हूँ, उनको मैंने कमिटमेंट दिया था और उनको दिल मन से आत्मा से हम मेहनत कर रहे हैं। और मेरे साथ मेरी जानकारी में मेरा जैसे भांजा है वो रहता है पालम विहार में, जो और भी हैं दुनिया भर के जगह, मैं चाहता हूँ आठ तारीख को पोलिंग पूरी होए। देखो ये हमारे डेमोक्रेटिक राइट है, लोग वोट देने आए। तो मैंने कम से कम पाँच पैंतालीस पचास बच्चों को फ़ोन किया जो ड्यूटी से तैयारी कर रहे हैं, अलग अलग दूर रहते हैं कि please come on eighth April and cast your vote, because vote से तुम्हें पता चलेगा। और बाकी और भी उम्मीदवार हैं प्रेसिडेंटशिप के लिए हैं, ये हैं वो हैं, वो सबको लोगों ने पहले परखा हुआ है, देखा हुआ है, तो हर एक के बारे में सबको पता है। तो मैं किसी के बारे में ये नहीं कहूँगा कि फला को दो, ये दो, वो दो। हाँ, जितेंद्र सोलंकी जी का, जी का मैं दिल से ओपनली इनके साथ खड़ा हूँ। उनकी जो नीतियाँ हैं, उनकी बोलचाल है, व्यवहार है, कार्यशैली है, वो वाकई बहुत अच्छी है। जैसे अभी यूपी में इलेक्शन हुए थे, आपने देखे होंगे, वहाँ पे एक नारा चला था, जो राम को लाए हैं उनको लाना है। तो बार में जिन्होंने पहले अच्छा काम किया था उनको दोबारा लाना है, और द्वारका बार को हम सबने मिलके अच्छा बनाना है। देखो मैं यही बात कहूँगा, और बाकी और कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछे सोलंकी जी।
प्रेसिडेंट में आप किसको कर रहे हैं सपोर्ट?
आ, आपने सवाल बहुत अच्छा पूछा। इसमें मैंने ये आपको बोला है, ये दो प्रेसिडेंट हमारे एनसी शर्मा जी हैं और मुदगिल जी हैं जो पो-, जो पोस्ट में खड़े हुए हैं, और ये पहले भी दोनों प्रेसिडेंट रह चुके हैं। तो देखो हमारी पूरी बार की टीमों ने इनका कार्यशैली देखी है, दोनों का व्यवहार देखा है, आचरण देखा है, तो इसलिए मैं किसी का सपोर्ट करूं या ना करूं उससे फर्क नहीं पड़ता। ये लोग हैं, अभी दो दिन बचे हैं, तो उससे वो अपना इलेक्शन देंगे, वोट देंगे, and may the best man win. और मेरा मुख्य ये है जी, जैसे बार के अंदर हमारी जो चैम्बर्स होते हैं उनके ऊपर पूर्ण रूप से ध्यान दिया जाए। जो नए वकील हैं रोडों पे ऐसे खड़े होते हैं जैसे चपरासियां खड़े होते हैं जी, ऐसे बहुत बुरा लगता है जी। एक वकालत की जो प्रोफेशन है, जो काला कोट पहन के ऑफिसर को कोट बोला जाता है, वो रोडों पे खड़े हैं। चैम्बर्स के जो ब्लॉक है ना, उनको छः महीने बना जाए, और जिनका इनरोलमेंट इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस से पहले हुआ है, उन सबको चैम्बर्स अलॉट हुए, जैसे बड़े चैम्बर ना बने, छोटे छोटे क्यूबिकल चैम्बर्स होते हैं। जैसे आप परवीन जी बताऊं आपको, आप ये जाओ मॉल्स वगैरह में देखते हो आप, जैसे ये एयरटेल का ऑफिस है, वोडाफोन का ऑफिस होते हैं, तो क्यूबिकल चैम्बर्स होते हैं, एक कुर्सी होती है, दो क्लाइंट बैठ जाए, एक टेबल हो और एक छोटी सी अलमारी हो, लॉकर सिस्टम, और बाहर ताला लग जाए। ऐसे भाई साहब कम से कम दस हज़ार चैम्बर्स की जरूरत है। और जो चैम्बर हो ना वो इनहेरिटेंस ना हो कि यूँ ना हो कि मुझे अलॉट हुआ तो मैं मैं अपने बच्चों को दे दूं, ऐसा नहीं। मेरा बच्चा भाई साहब फिर दोबारा इनरोल होएगा, वो अपना भरेगा तब मिले। इनहेरिटेंस से प्रॉपर्टी राइट बन गया। अभी कोई डीसीपी है वो तो करना, वो रिटायरमेंट होता है थोड़े वहाँ पे आगे बैठेगा ऑफिस में। तो ये हमारे इनहेरिटेंस राइट है, ये हमारा बंद होना चाहिए। जो पहले हो गए सो हो गए, जो अलॉट हैं, जो एक अप्रैल 2022 से इनहेरिटेंस राइट का सिस्टम खत्म हो जाए और चैम्बर्स अलॉट होए, जो प्रैक्टिस कर रहा है करे, जो नहीं कर रहा है उनको फिर चैम्बर वो री एलोकेट होए, दोबारा ले वो।
जो लोग कॉन्टेस्ट कर रहे हैं आप एक बार उन सभी को शुभकामनाएं कैसे?
मैं जितने भी हमारे उम्मीदवार हैं जो द्वारका कोर्ट में आए हैं, देखो you all are the officers of the court. आप लोगों की एक बहुत बड़ी एक प्रेस्टीज होती है। वकील को वैसे ही बोलते हैं लर्नड एडवोकेट, वकील साहब, जज साहब भी कभी वैसे नहीं बोलते वकील, जज साहब भी बोलते हैं वकील साहब, लर्नड वकील साहब। लर्नड का मतलब क्या है? पढ़े लिखे। तो हमने वो मर्यादा रखनी है, संस्कार रखना है, रिस्पेक्ट से, हम्बलनेस से इलेक्शन को लड़ा जाएगा। और आगे जो हारे चाहे जीते, फिर यूनिटी से काम करें और हमारी यूनिटी हमेशा साथ रहनी चाहिए। यही मेरा मैसेज है सभी।
प्रेसिडेंशियल पद के लिए दिनेश मुदगिल और एनसी शर्मा ने नामांकन भरा है, तो वहीं जितेंद्र सोलंकी सेक्रेटरी पद के लिए चुनावी रण में उतरे हैं। कुल मिलाकर 46 लोगों ने विभिन्न पदों के लिए नामांकन भरा है। सभी वोटर्स को लुभाने की कोशिश में जुटे हैं।
मेरी ये कहना है कि यहाँ की समस्याएं कोई ऐसी नहीं है जो किसी से छुपी रही हों। जो प्रैक्टिसिंग एडवोकेट्स हैं, जो रोज़ यहाँ आते हैं और अपनी वकालत करते हैं, उनको सबको पता है यहाँ पे समस्या जुरिस्डिक्शन की एक मेन समस्या है, काम की समस्या है। उसके साथ साथ यहाँ पे चैम्बर्स की समस्या है, सीट की समस्या है। उसके साथ साथ ओथ कमिश्नर और नोटरी वहाँ जहाँ बिठाने की उनकी समस्या है, वो गलियों में बैठे हैं, उनको एक व्यवस्थित तौर पर उनको सही जगह देने की समस्या है। उसके साथ यहाँ पे पार्किंग की बहुत बड़ी समस्या है, कैंटीन की समस्या है, सिक्योरिटी की समस्या है, कोर्ट के अंदर सिक्योरिटी, कोर्ट के बाहर सिक्योरिटी, वकीलों की बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे कोर्ट के अंदर हमारी द्वारका कोर्ट में एक चैम्बर में ही पिछले साल मर्डर हो गया था, और रोहिणी कोर्ट में कोर्ट बिल्डिंग के तो छोड़ो, कोर्ट रूम के अंदर तीन बंदों का मर्डर हुआ था। ये सिक्योरिटी की बहुत बड़ी समस्या है, इसके लिए भी हमें काम करने की ज़रूरत है। जुरिस्डिक्शन की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा काम द्वारका कोर्ट में लाया जाए। उसके अलावा जो भी यहाँ पे गड़बड़ करते हैं या वकीलों के काम के लिए, जैसे कोर्ट के अंदर जो नॉन एडवोकेट्स हैं वो काम करने आ जाते हैं, तो उनको हटा के और प्रैक्टिसिंग एडवोकेट्स का ही काम यहाँ बढ़ाया जाए।
इस डिबेट में सैकड़ों लोगों ने हिस्सा लिया। इस बीच समर्थकों में अलग ही उत्साह देखने को मिला। बता दें, डीसीबीए के पदाधिकारियों का चुनाव हर एक वर्ष में होता है। India Time 24 News सभी प्रत्याशियों को शुभकामनाएं देता है और ये उम्मीद करता है कि जीत उसी की हो जो काम करे।
जितेंद्र सोलंकी जिंदाबाद, भाई जितेंद्र सोलंकी जिंदाबाद, भाई जितेंद्र सोलंकी जिंदाबाद।